लाइट ऑफ लाइफ, जिंदगी की रोशनी सेवकाई। वक्ता कौन है? Dr. Mallika Samuel, जो चेन्नई के विख्यात कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में सीनियर कंसल्टेंट, ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट हैं। इन्हें गायनेकोलॉजी के क्षेत्र में 24 साल का अनुभव है। इन्होंने क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेल्लूर से एमबीबीएस की पढ़ाई की और पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई आयरलैंड के डबलिन यूनिवर्सिटी के रुटांडा हॉस्पिटल से की है। ये विशेषज्ञ हैं high risk obstetrics, laparoscopy surgery और इनफर्टिलिटी में। ये अपने चर्च में स्तुति आराधना में अगुवाई करती हैं और साथ ही ये वहां प्रचारक भी हैं। इन्होंने अपना बचपन दिल्ली और जयपुर में बिताया है। गायनेकोलॉजिस्ट के रूप में इन्होंने पश्चिम बंगाल और आसाम में इनफर्टिलिटी क्लिनिक चलाए हैं, जिस कारण इन्हें हमारे देश के उत्तरी भाग में रहने वाले भाइयों और बहनों को सुसमाचार प्रचार करने की गहरी इच्छा दी।
Jai Masih ki.
जय मसीह की।
How good it is to come together and study God's Word.
ये सच में कितनी भली बात है कि एक साथ में आकर हम परमेश्वर के वचन का अध्ययन कर सके।
You know, God's Word is so precious to us.
आप जानते हैं परमेश्वर का वचन हमारे लिए इतना अनमोल है।
It teaches us how to live.
ये हमें कैसे जीना है ये सिखाता है।
It helps us in times when we are in trouble.
और ये तो जिस समय हम परेशानी में होते हैं उस समय हमारी मदद करता है।
It talks to us as if God Himself is talking to us.
ये हमसे ऐसी बातें करता है जैसे मानो स्वयं परमेश्वर हमसे बातें कर रहा है।
So it is so important for us to keep reading the Word of God.
और इसलिए हमारे लिए बहुत ही जरूरी है कि हम परमेश्वर के वचन को पढ़ते चले जाएं।
Now, in the last few times,
और पिछले कुछ, अ, अ, कुछ एपिसोड से
we have been actually looking at
हम सच में देखते आ रहे हैं
what are the principles
कि ऐसे कौन से सिद्धांत हैं जिसका हमें अनुकरण करना चाहिए
that we should follow in order for children of God to be happy.
कि परमेश्वर की जो संतान है वो खुश हो जाए।
All of us want to be happy.
हम सब खुश रहना चाहते हैं।
None of us aim to be very sad and broken.
हम में से कोई भी ये लक्ष्य नहीं रखता है कि हम बहुत ही दुखी, हम बहुत ही दुखी हो और बहुत ही कंगाल हो।
And therefore, if we look at these principles,
और इसलिए जब हम इन सिद्धांतों को देखते हैं
it will surely help us.
तो ये निश्चय ही हमारी मदद करते हैं।
It will help us to keep from being frustrated
ये हमारी मदद करते हैं कि हमें निराश होने से बचाए रखें
and keep us from despair
और ये हमें पूरी तरह से व्याकुल होने से बचाते हैं
and help us to live in God's presence.
और परमेश्वर की उपस्थिति में जीने के लिए मदद करते हैं।
Now, today we are going to look at something different.
और आज हम बिल्कुल कुछ अलग बात की ओर देखेंगे।
We're going to look at
और आज हम देखने वाले हैं
God's promise to provide
परमेश्वर की प्रतिज्ञा है प्रयोजन के लिए,
and how important it is
और ये सच में कितनी महत्वपूर्ण है
for ob- to obey God
कि हम परमेश्वर की आज्ञा माने,
in order to actually reap the benefits of His promise.
कि हम परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं की जो फसल है, उन सारी बातों को हम पा सकें।
God has made several promises to us
परमेश्वर ने हमसे बहुत सी प्रतिज्ञाएं की हैं अपने वचन में,
through His Word. And these are promises that would help to carry us through.
और ये तो ऐसी प्रतिज्ञाएं हैं जो हमें आगे बढ़ने में मदद करती जाती हैं।
Someone has counted these promises,
और किसी ने इन सारी प्रतिज्ञाओं को गिना है
and they have said there are 3,573 promises in the Bible.
और उन्होंने कहा कि 3573 प्रतिज्ञाएं बाइबल में हैं।
Now, isn't this wonderful?
क्या ये अद्भुत बात नहीं है?
And they have said that the word promise is used 50 times.
और वो कहते हैं कि प्रतिज्ञा ये जो शब्द है ये तो 50 बार उपयोग किया गया है।
God has made us wonderful promises.
परमेश्वर ने हमसे बहुत ही अद्भुत प्रतिज्ञाएं की हैं,
But in every promise,
लेकिन हर एक प्रतिज्ञा में एक शर्त होती है।
there is a condition. We must fulfill that condition
हमें उन शर्तों को पूरा करना है
in order to get a blessing that God has for us.
कि हम आशीष प्राप्त कर सकें जो परमेश्वर ने हमारे लिए रखी है।
Let me just give you an example.
चलिए मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ
The second book of Peter,
कि पतरस की ये जो दूसरी किताब है,
chapter 1 and verse 4.
अध्याय 1 वचन 4,
We need to remember that Peter was a disciple
हमें ये याद रखना है कि पतरस तो एक चेला था,
who also went on a long journey
वो तो साथ में बड़ी लंबी यात्रा पर भी गया था
in order to come and put his trust in the Lord.
कि वो आकर परमेश्वर के ऊपर में, प्रभु के ऊपर अपना भरोसा रखें।
He was a chosen disciple.
वो तो चुना हुआ चेला था और वो तो बहुत ही ऐसे उत्सुक होने वाला व्यक्ति था
He was impulsive. He was, he was big built,
और वो तो अच्छे हट डिलडॉल का था,
but he was, he was frightened easily.
लेकिन बड़े आराम से डर जाता था।
So when, when Jesus was going to be led to be crucified,
और जब यीशु मसीह को क्रूस पे चढ़ाए जाने वाला था
though he came as far as this, as the room of, uh, of the trial,
और जबकि वो वहां पर उस परखे जाने के उस कमरे के पास में आया,
when he realized that Jesus was going to be imprisoned
और जब उसने जाना कि यीशु को पकड़ के बंदी बनाया जाएगा
and he as his disciple might be beaten up,
और निश्चय ही उसके चेले होने के नाते पतरस को भी मारा जाएगा,
he, he completely denied that he even knew Jesus.
उसने पूरी तरह से इनकार किया कि वो यीशु को जानता है।
But after this, he realized his mistake and he repented with tears
लेकिन इसके बाद उसने अपनी गलती को जाना और आंसुओं के साथ में उसने पश्चाताप किया और वो प्रभु के पास वापस आया।
and he came back to the Lord. Before the ascension of our Lord Jesus,
और यहां तक कि प्रभु यीशु मसीह के ऊपर उठाए जाने के पहले यीशु पतरस को बुलाता है और वो उससे कहता है, क्या पतरस तू मुझसे प्रेम करता है?
Jesus calls Peter and he asks him, Peter, do you love me? And he says, Lord, you know that I do.
और वो कहता है, प्रभु तू जानता है कि मैं तुझसे प्रेम करता हूं।
And he asked him again and again
और उसने बार-बार उससे पूछा
until Peter could actually understand
जब तक कि पतरस इस बात को सच में समझ ले
his own inability to really love Jesus,
कि सच में वो इस योग्य नहीं है कि वो यीशु से प्रेम कर सके।
how broken he was, but how much in his heart he wanted to love Jesus.
वो सच में कितना टूटा हुआ था, लेकिन अपने दिल से वो यीशु से बहुत प्यार करना चाहता था
And he realized how much he would depend on the Lord in order for him to show his love to him.
और वो इस बात पर आधारित था कि वो प्रभु को इतना दिखाना चाहता था कि वो उससे कितना प्रेम करता है।
And at this point, Jesus submitted the entire church into Peter's hands.
और इस समय यीशु मसीह ने पूरी कलीसिया को पतरस के हाथ में सौंप दिया।
What a wonderful moment that was.
ये सच में कितना अद्भुत समय था।
So when Peter talks, we listen because we know that Peter,
जब पतरस कहता है तो हम सुनते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि पतरस
Peter was broken before Jesus
कि पतरस यीशु के सामने टूट चुका था और वो प्रभु से प्रेम करता था।
and he loved the Lord. So when Peter said, tells us
और इसलिए जब पतरस हमें बताता है
that if we escape the corruption of this world
कि अगर हम इस संसार की भ्रष्टता से बच जाएं,
by having our desires purified by the blood of Jesus,
प्रभु यीशु मसीह के लहू के द्वारा अपनी इच्छाओं को शुद्ध करने के द्वारा,
then we will inherit the promises of God
तब हम परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं को प्राप्त करेंगे
and the promises that God has for his children.
और परमेश्वर ने जो प्रतिज्ञाएं अपनी संतान के लिए रखी हैं वो उसे पाएँगे।
And in doing so, we will in fact put on the divine nature of God.
और ऐसा करते हुए हम परमेश्वर के उस अलौकिक स्वभाव को प्राप्त करेंगे।
But how does that happen?
लेकिन ये सब कुछ कैसे होगा?
It happens because
ये इसलिए होगा क्योंकि
we have come away from the corruption of the world.
क्योंकि हम इस संसार की भ्रष्टता से दूर हो गए हैं।
We have chosen to do that
हमने ऐसा करने का चुनाव किया है
by having our desires purified.
अपनी इच्छाओं को शुद्ध करने के द्वारा।
Now, the condition is this, that we have had our desires purified,
अब यहां पर शर्त तो बस यही है कि हमारी जो इच्छाएं हैं वो शुद्ध की जाएं,
and therefore we inherit the promises of God.
और इसलिए हम परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं को वा-, वहां पर वारिस के रूप में पाते हैं।
So we come to a rational conclusion
तो यहां पर इस निष्कर्ष पर हम पहुंचते हैं
that inheriting God's promises
कि परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं को प्राप्त करना
by obeying His word
उसके वचन की आज्ञा मानने के द्वारा,
is indeed a principle which is very crucial
ये तो सच में एक ऐसा सिद्धांत है जो कि बहुत ही पेचीदा है
for the happiness of a child of God.
और ये तो बहुत ही जरूरी है परमेश्वर की संतान की खुशी के लिए।
What God is telling us
परमेश्वर हमसे बस यही तो कहता है
is that if we obey God in areas where we need help,
कि जिस क्षेत्र में हमें मदद की जरूरत है उस क्षेत्र में अगर हम परमेश्वर की आज्ञा माने
we will then reap the blessing that God has waiting for us.
तो हम उन सारी आशीषों को पाएंगे जो परमेश्वर ने हमारे लिए रखी हैं।
Let's just look at Psalm 23.
आइए भजन संहिता 23 को देखते हैं।
The psalmist has It says at the end of this beautiful psalm,
और इस सुंदर भजन के अंत में ये भजनकार इस तरह से कहता है,
where he talks about God's provision and his protection for his life.
जहां पर वो परमेश्वर के प्रयोजन और उसकी सुरक्षा के बारे में हमें बताता है।
Now he ends the psalm
यहां पर वो भजन के अंत में ये कहता है,
with surely goodness and mercy
और वो कहता है कि निश्चय भलाई और करुणा
shall follow me all the days of my life.
जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेगी।
He has directed our thoughts
उसने हमारे विचारों को वहां पर मोड़ा है
to the reason that he says this.
और उसी के कारण वो उस तरह से ये कहता है।
And we find that in verse 1.
और वचन एक में हम इसे इस तरह से देखते हैं।
Verse 1 says, When the Lord is my shepherd,
वचन एक कहता है, जब यहोवा मेरा चरवाहा है मुझे कुछ घटी न होगी।
I shall not be in want. I don't need to go around looking for lush pastures on my own
मुझे अपने आप में जाकर अपनी हरियाली से भरे हुए ऐसी चराई को ढूंढने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो मेरा चरवाहा है।
because He is my shepherd. I just follow Him.
मैं बस उसके पीछे चलता हूं।
Therefore, the condition here is that if you have made the Lord your shepherd,
और इसलिए यहां पर जो शर्त है कि अगर परमेश्वर को आपने अपना चरवाहा बनाया है
then the final verse of the psalm will come true in our lives.
तो फिर इस भजन का जो अंतिम वचन है वो हमारे जीवन में सच्चा होगा
That goodness and mercy will follow us.
कि भलाई और करुणा जो है वो हमारे पीछे चलती रहेगी,
We will not go around trying to get it,
या उसको पाने के लिए यहां वहां भटकते नहीं फिरेंगे, लेकिन ये हमारे पीछे पीछे चलेगी, हमारे पूरे जीवन भर चलेगी
but it will follow us all the days of our life. And we will dwell in the house of the Lord forever.
और हम सदा के लिए परमेश्वर के भवन में वास करेंगे।
Now, the question we have is this.
अब सवाल तो यहां पर यही है,
It is very well
और ये तो बहुत ही अच्छी बात है
when things are going well with us.
जब सब कुछ हमारे साथ में ठीक चलता है,
But what happens
लेकिन क्या होता है
when one of those terrible situations happen to us?
जब हमारे साथ में ऐसी कोई परिस्थिति आ जाती है?
God wants us to focus our eyes upon Him.
परमेश्वर चाहता है कि हम अपनी आंखें उसके ऊपर लगाए रखें।
During that time, do not despair.
उस समय में आप ध्यान भटकने न दें,
Just let us focus our eyes upon Jesus.
आप व्याकुल न हो, बस अपनी दृष्टि प्रभु यीशु पर लगाए रखें।
The Lord who cared for you in the sunshine
प्रभु यीशु मसीह ने जिसने सूरज की धूप में आपकी परवाह की है,
will also care for you in the storm.
वो तूफान के समय में भी आपकी परवाह करेगा।
And while questions like this are asked by each one of us,
और जब हम में से हर एक व्यक्ति इस तरह के सवाल पूछता है,
at some point or the other, we need to learn a deeper principle,
तो किसी न किसी समय हमें यहां पर बहुत ही गहरे सिद्धांत को सीखना है, और वो यही है
and that is how to focus on our faith
कि हम अपने विश्वास पर किस तरह से गौर करते जाएं जब हम परीक्षा में होते हैं।
when we are under trial. God is committed to meeting our needs.
परमेश्वर तो समर्पित है कि हमारी जरूरतों को पूरा करे,
But first, He wants to know that we are committing our lives to Him.
लेकिन सबसे पहले वो जानना चाहता है कि हम अपने जीवन को उसे समर्पित कर रहे हैं।
We are committing our lives to live for Him.
हम अपने जीवन को उसके लिए जीने के लिए समर्पित कर रहे हैं।
Jesus told His disciples, Do not worry.
यीशु अपने चेलों से कहता है कि तुम चिंता ना करो, उसने उनसे ये भी कहा
He told them, Seek first the kingdom of heaven
कि पहले तुम परमेश्वर के राज्य, स्वर्ग राज्य की खोज करो
and all righteousness,
और उसकी सारी धार्मिकता को खोजो
and all these things will be added to you.
और ये सारी चीजें तुम्हें जोड़ दी जाएगी।
This is Matthew 6 and verse 33.
और यह है मत्ती अध्याय 6 वचन 33 में।
This is a promise.
ये तो प्रतिज्ञा है, ये तो समर्पण है, ये तो मानो उसके सामने किया गया वादा है कि परमेश्वर ने हमसे ये वादा किया है और हम इसका दावा कर सकते हैं।
This is a commitment. This is a pledge that God has made to us, and we can claim it. God knows that we have emotional and material needs.
परमेश्वर जानता है कि हमारे पास में भावनात्मक और भौतिक जरूरतें हैं,
We have need for food,
हमारे पास भोजन की जरूरतें हैं, छत की जरूरत है
shelter, a sense of belonging,
और साथ में हम चाहते हैं कि हम किसी के हो जाए या कोई हमारा हो, और हमारे कपड़े की जरूरत है।
and clothing. But Jesus was telling his followers
लेकिन यीशु यहां पर अपने अनुयायियों से कह रहा है कि हमारे जीवन का जो लक्ष्य है
that the focus of our lives should not be on material products
वो तो भौतिक चीजों के ऊपर ना हो,
or on feel-good experiences.
या फिर केवल हम जब हम अच्छा अनुभव करते हैं केवल उन बातों पर ना हो, लेकिन इसके बजाय
Instead, we are to set our hearts on God
हमें अपना दिल परमेश्वर के ऊपर लगाए रखना है और उसके राज्य पर लगाए रखना है,
and on His kingdom. And then every promise that He makes toward us will would be met.
और फिर हर एक प्रतिज्ञा जो हमसे करता है वो पूरी हो जाएगी।
Now we see this in the example of Job.
अब हम अय्यूब के उदाहरण में इस बात को देखते हैं।
You know, when we talk about the book of Job,
जब हम अय्यूब की किताब के बारे में कहते हैं,
we always talk about the book of Job from a point of view of suffering.
हम दुखों के उठाने के दृष्टिकोण से अय्यूब की किताब के बारे में कहते हैं, लेकिन इस केस में
But in this case, we're gonna see how God actually kept his stood by Job in everything that happened to him.
हम इस बात को देखते हैं कि अय्यूब के साथ में जो कुछ भी हुआ, कैसे वहां पर परमेश्वर उसके साथ में बना रहा।
Not many of us can be like Job.
हम में से बहुत से लोग जो है वो अय्यूब के जैसे नहीं हो सकते हैं।
He was a godly man.
वो भक्तिपूर्ण व्यक्ति था।
Job 1:1 says, There was a man in the land of Uz
अय्यूब एक एक कहता है कि ऊर नगर में एक व्यक्ति था, उस देश में अय्यूब नामक एक पुरुष था
whose name was Job. And that man was perfect.
और वो खरा था और वो सीधा था
He was upright. And, and the one that feared God.
और परमेश्वर का भय मानता था और बुराई से दूर रहता था।
And he eschewed evil. And it seemed as if Job feared God
और ऐसे दिखाई देता है कि यहां पर अय्यूब परमेश्वर का भय मानता था
because God had favored him in all things.
क्योंकि परमेश्वर ने उसके ऊपर हर बात में कृपा की थी।
He was rich.
वो धनी था, वो बहुत ही विख्यात था, वो बहुत ही आदरणीय था, उसकी सुंदर पत्नी थी
He was well known. He was respected. He had a beautiful wife. He had several accomplished children.
और उसके बहुत ही उपलब्धियां पाए हुए बच्चे थे, उसकी जमीन थी।
He had lands. What else would a man want?
एक मनुष्य को और क्या चाहिए?
This is what Satan pointed out to God.
और यही तो सारी बातें शैतान ने परमेश्वर के सामने कही।
But even when Satan had robbed Job of all that he had,
और हालाँकि शैतान ने अय्यूब से जो कुछ उसके पास था सब छीन लिया, अय्यूब ने परमेश्वर को नहीं कोसा।
Job did not curse God. He kept his eyes on God,
वो परमेश्वर पर अपनी आँखें लगाए रहा,
on the God that he knew during his prosperity.
उस परमेश्वर पर जिसे वो अपनी संपन्नता के समय जानता था।
He knew that the God who was with him in the valley,
और वो ये जानता था कि परमेश्वर उसके साथ में तराई में है।
that was the same God who would hold his hand,
ये तो वही परमेश्वर है जो उसके हाथों को थामे रहेगा,
who will walk with him on the stormy sea.
जो कि तूफान से भरे हुए समुंदर में उसके साथ में चलेगा।
Now, Job's friends were with him during his difficult time.
अब इस मुश्किल के समय में अय्यूब के दोस्त उसके साथ में थे।
They tried to comfort him.
उन्होंने उसे तसल्ली देने की कोशिश की,
But their understanding of Job's suffering
लेकिन यहाँ पर अय्यूब की जो यहाँ पर दुख की जो समझ की बात है, वो तो इस मुद्दे को ही चूक गया।
really missed the point. Their wisdom was not from God.
उनकी जो बुद्धि थी दोस्तों की, वो तो परमेश्वर की ओर से नहीं थी।
They felt that Job suffered because he had sinned against God.
और वो उन्होंने सोचा कि अय्यूब ने परमेश्वर के विरुद्ध में पाप किया, इसीलिए उसने इन सारी दुखों को सहा है।
They encouraged Job to repent of his sin,
और उसने अय्यूब को यहाँ पर इस तरह से उत्साहित किया कि वो अपने पापों से पश्चाताप करे,
that he may be healed.
कि वो चंगाई पाए।
It is true that when something unfortunate happens to us,
ये बात सही है कि अगर हमारे साथ में कुछ ऐसे दुर्भाग्यवश कोई बात हो जाती है, तो परमेश्वर पर दोष लगाने के बजाय
instead of blaming God, we must examine our own actions and our own intentions.
हमें खुद अपनी क्रियाओं को और अपने खुद के मकसद को जांचना होगा।
Because it is not only because of the things that we do,
और क्योंकि ये ऐसी बात नहीं कि केवल ऐसी बातें जो या हम जो काम करते हैं,
but also the things that we plan and the things that we meditate to do
लेकिन ऐसी बातें हैं जिसकी हम योजना बनाते हैं, जिसे करने के लिए हम मनन करते हैं,
that can make things go wrong.
जिसके कारण शायद ऐसी बातें सब कुछ बिगड़ सकती हैं।
But you know, sometimes God allows difficulties in our lives.
लेकिन कई बार परमेश्वर हमारे जीवन में मुश्किलों को आने देता है।
He allows difficulties to mold us.
वो मुश्किलों को आने देता है कि हमें आकार दे।
And if we obey Him in the storm,
और अगर उस तूफान के बीच में हम उसकी आज्ञा मानते हैं,
we can come out shining when the ordeal is over.
तो फिर निश्चय हम पूरी तरह से तेजोमय होकर, ज्योतिर्मय होकर बाहर आ सकते हैं।
As we go through pain,
जैसे हम दर्द में से होकर जाते हैं,
we can keep our eyes fixed upon Jesus,
हम यीशु मसीह पर अपनी आँखों को लगाए रख सकते हैं।
who will walk through the valley of the shadow of death with us.
वो हमारे साथ में मृत्यु की छाया से भरी हुई तराई में होकर चलेगा।
In the end, what happened to Job
और फिर अंत में देखिए अय्यूब के साथ क्या हुआ, वो हमारे साथ में होगा।
will happen to us.
Job lived till he was 140 years.
अय्यूब 140 साल तक जीवित रहा।
You know, nowadays we are hearing of young people who are 30 years old who have heart attacks.
और इन दिनों में हम सुन रहे हैं कि जवान लोग जो कि बस 30 साल के थे वो हार्ट अटैक से मर रहे हैं,
But Job lived to 140 years.
लेकिन अय्यूब तो 140 साल तक जीवित रहा।
He saw his children and his children's children
उसने अपने बच्चों को देखा, उसने अपने बच्चों के बच्चों को देखा, यहां तक कि चौथी पीढ़ी को देखा।
up to the fourth generation. So, and so Job died an old man and full of years.
और अय्यूब जो है अपनी पूरी आयु में बूढ़ा होकर मरा,
Though he was tried,
और हालांकि उसको परखा गया,
yet he came out shining
लेकिन फिर भी वो उसमें से तेजों में होकर बाहर आया, क्योंकि परमेश्वर उसके साथ था।
because God was with him. And God gave back to him all that the locusts had eaten.
और जो कुछ भी टिड्डियों ने खा लिया था वो सब कुछ परमेश्वर ने उसे वापस दिया।
So when God says, I'm going to be with you,
और जब परमेश्वर कहता है कि मैं तुम्हारे साथ रहूंगा,
he is making a commitment to you.
तो वो आपसे यहां पर एक समर्पण कर रहा है।
The value of any commitment
यहां पर किसी भी समर्पण का जो मूल्य है वो तो बस दो ही बातों पर आधारित है।
is based upon two things. The ability of the promise maker
वो तो ये है कि प्रतिज्ञा देने वाला जो व्यक्ति, उसकी योग्यता क्या है कि वो उस प्रतिज्ञा को पूरा करे।
to fulfill the promise, and secondly, the integrity of the promise maker,
और दूसरी बात, जिस व्यक्ति ने प्रतिज्ञा की है उसकी ईमानदारी कितनी है,
whether he has the character to follow through on the promise.
यानी क्या उसके अंदर ऐसा चरित्र है कि उसने जो प्रतिज्ञा दी है उसे वो पूरा करेगा।
Now, God certainly qualifies on both counts.
अब देखा जाए तो इन दोनों शर्तों में परमेश्वर पूरी तरह से योग्य है।
He has all the wisdom
उसके पास पूरी बुद्धि है, उसके पास सामर्थ्य है और योग्यता है
and power and ability necessary to fulfill his promises to us.
कि हमारे लिए उसने जो प्रतिज्ञाएं की हैं उन सारी प्रतिज्ञाओं को वो पूरा करे।
He also has proven integrity
और उसके पास साबित की गई ईमानदारी है,
because past record tells us
क्योंकि भूतकाल के सारे लेख हमें बताते हैं
that he always keeps his promises.
कि वो हमेशा अपनी प्रतिज्ञाओं को पूरा करता है।
He is utterly faithful to his word.
वो अपने वचन के लिए पूरी तरह से विश्वास योग्य है।
He is holy and immutable.
वो तो पवित्र है और अटल है।
He is unchanging.
वो कभी न बदलने वाला है।
His commandments, statutes, and promises have not changed.
उसकी आज्ञाएं, उसकी विधियां और उसके जो सारे जो उपदेश है वो कभी नहीं बदलते।
They reflect our unchanging God.
वो तो बताते हैं कि हमारा परमेश्वर कभी न बदलने वाला है
And He is the same yesterday, today, and forever.
और वो आज, कल और युगानुयुग एक सा है।
And therefore, we know that we can trust Him.
और इसलिए हम जानते हैं कि हम उस पर भरोसा कर सकते हैं।
Now, the real question is,
अब असली सवाल तो यही है,
we must answer this question.
हमें इस सवाल का जवाब देना होगा,
Have I been responding in the midst of our circumstance or situation?
क्या मैं अपनी सारी परिस्थितियों के बीच में इन सारी बातों को प्रत्युत्तर दे रहा हूं?
Are we trusting Him?
क्या हम उस पर भरोसा कर रहे हैं,
Or are we frantically looking for a way to come out of this difficulty?
या फिर इन सारी मुश्किलों से बाहर निकलने के लिए हम बस यहां वहां मार्ग ढूंढते जा रहे हैं?
Are we willing to learn
क्या हम सीखने की इच्छा रखते हैं
and discover what God wants us to understand when we go through this problem?
और खोजने की इच्छा रखते हैं कि जब हम इन मुश्किलों में से होकर जाते हैं तो परमेश्वर क्या चाहता है कि हम किस बात को समझ ले?
I know this is not easy.
मैं जानती हूँ ये बात आसान नहीं है।
I know that sometimes people are in so much of pain.
मैं जानती हूँ कि कई बार लोग जो है वो तो बहुत दर्द में होते हैं, वो तो इतने टूटे हुए होते हैं,
They have been so broken. How can we lecture to them?
कैसे हम उन्हें उपदेश दे सकते हैं?
That is not possible.
ये तो संभव ही नहीं है।
But when we build our trust upon the living God,
लेकिन जब हम अपने जीवित परमेश्वर पर भरोसा बनाते हैं
we have to build that trust when we are in good times
तो हमें उस भरोसे को बनाना है जब हम अच्छे समय में होते हैं,
and then hold on to Him when we go through difficulty.
और जब हम मुश्किलों में से होकर जाते हैं तो हमें उसे थामे रहना होगा।
Very often we trust God to do everything according to our own plan.
और जो कुछ भी अक्सर ऐसा होता है कि हम परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं अपनी खुद की योजना के अनुसार, और जब वैसे नहीं होता है तो हम बहुत ही निराश हो जाते हैं।
And when that does not happen, we become very disappointed. Many young people get married against God's will
बहुत से जवान जो है वो तो परमेश्वर की इच्छा के विरुद्ध में विवाह करते हैं
and then they go away from Him
और वो तो परमेश्वर से दूर चले जाते हैं।
according to the habits of the person whom they have met,
जिस व्यक्ति से उन्होंने मुलाकात की, जिससे विवाह किया, उस व्यक्ति की आदतों के अनुसार
who has not been grounded in the Word of God.
वो तो परमेश्वर के वचन में मजबूत नहीं हुए हैं।
But very soon we find
लेकिन बहुत ही जल्दी हम ये पाते हैं कि ये जो विवाह है ज्यादा समय तक नहीं चला,
that this marriage does not last. And the person loved very greatly
और वो व्यक्ति जिससे वो व्यक्ति बहुत ही ज्यादा प्रेम करता था वो उसे छोड़कर चला गया है।
has gone away. Now, what happens?
और क्या होता है,
That person begins to blame God.
वो व्यक्ति परमेश्वर पर दोष लगाने लगता है।
But we cannot do that.
लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते।
We need to obey Him in order to reap good blessings.
हमें उसकी आज्ञा माननी होगी कि हम अच्छी आशीषों को प्राप्त कर सकें।
We need to trust Him
हमें उस पर भरोसा रखना है कि वो हमारे लिए सबसे उत्तम काम करें,
to do the best for us rather than taking it upon our own wisdom.
इसके बजाय कि हम खुद अपनी बुद्धि में इन सारी बातों को लें।
So we rather we are demanding that He exert His power on our behalf,
इसके बजाय कि हम इस तरह से मांग करें कि हमारे बदले में वो अपनी सामर्थ को प्रकट करें
and He will listen to every of all of our commands.
और हमारी सारी आज्ञाओं को वो मानते जाएं।
And any time we expect God to move in a certain way,
और जब भी हम अपेक्षा करते हैं कि परमेश्वर किसी खास तरीके से काम करें
and we are very unhappy when He doesn't do that,
और जब वो वैसा नहीं करता है तो हम बहुत ही खुश नहीं होते हैं।
we have missed the deeper lesson that He wants us to learn.
तो यहाँ पर जो एक गहरा पाठ वो चाहता है कि हम सीख ले, हम उसे चूक रहे हैं।
Faith requires complete trust in Him.
विश्वास के लिए उस पर पूरा भरोसा होना चाहिए।
Even when we do not understand why God has allowed certain circumstances in our lives,
और जबकि हम इन सारी बातों को नहीं समझते हैं कि परमेश्वर ने हमारे जीवन में इन सारी परिस्थितियों को क्यों आने दिया है, परमेश्वर हमारे दिल को जानता है।
God knows our hearts. When we are surrendered to Him,
जब हम उसके सामने समर्पण कर देते हैं
He sees our devotion to Him
तो वो उसके प्रति हमारे समर्पण को देखता है
and He goes out to work on our behalf.
और वो हमारे बदले में काम करने लगता है।
God calls us to trust Him
परमेश्वर हमें बुलाता है कि हम उस पर भरोसा करें और केवल उसी पर भरोसा करें कि वो हमारी जरूरतों को पूरा करें,
and to Him alone to meet our needs and to be our total source of supply.
हमारे सारे प्रयोजन के लिए वही एकमात्र स्रोत हो।
Furthermore, the Lord requires that we obey Him as a part of trusting Him.
और फिर इससे आगे परमेश्वर चाहता है, परमेश्वर मांग करता है कि उस पर भरोसा रखने के एक भाग में हम उस पर पूरी तरह से आधारित रहें।
So let us just tell Him, Lord, I trust you completely
तो आइए हम उससे ये कहें, प्रभु मैं तुझ पर पूरी तरह से भरोसा रखता हूं कि मेरी सारी जरूरतें पूरी कर।
to meet my needs in your timing, according to your methods.
प्रभु तेरे समय के अनुसार, तेरे तरीके के अनुसार
I want to lay down my selfish hopes and dreams and desires.
मैं अपने स्वार्थी इच्छा, सपने और अपनी मनसाओं को दूर रख देता हूं।
Mold all of these
और प्रभु इन सारी बातों को तू आकार दे
so they will represent your will for my life.
ताकि मेरे जीवन के लिए ये तेरी इच्छा को प्रकट करने वाले हो जाएं।
I will continue to obey you
मैं तेरी निरंतर आज्ञा मानते जाऊंगा, तेरी आत्मा की सामर्थ्य के द्वारा ये विश्वास करूंगा कि जैसे मैं इसे करता हूं तू मेरी देखभाल करेगा, मेरी परवाह करेगा।
by the power of your Spirit, believing that as I do this, you will take care of me. You can count on God's love,
आप परमेश्वर के प्रेम पर भरोसा रखिए, उसकी बुद्धि पर भरोसा रखिए, उसकी सामर्थ्य पर भरोसा रखिए और उसकी अनुग्रह पर भरोसा रखिए।
His wisdom, His power, and His grace. You know that He has never failed you.
आप जानते हैं कि उसने आपको कभी असफल नहीं किया है
He is the God who cares for you.
और वो ऐसा परमेश्वर है जो आपकी परवाह करता है
And He will provide for you just what you need at the right time.
और बिल्कुल सही समय पर आपकी जो कुछ भी जरूरत है उसे परमेश्वर पूरा करेगा।
And when He does, it would be more than you can ever imagine.
और जब वो ऐसा करता है तो आप जो कुछ भी कल्पना कर सकते हैं ये उससे बहुत बढ़कर होगा।
So, my dear brothers and sisters, I just want you to pause for a moment.
और इसलिए मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं चाहती हूं कि आप कुछ समय के लिए रुकिए
And I want you to think about those times
और उस समय के बारे में सोचिए
when you have wanted what the Lord has not wanted for you.
जहां पर आप वो चाहते थे जो परमेश्वर आपके लिए नहीं चाहता था।
I want you to think about
मैं चाहती हूं कि आप सोचिए ऐसे समय के बारे में
times when God has done more than you can even think of.
कि जहां पर परमेश्वर ने उन सारी बातों से बढ़कर किया है जो आपकी कल्पना से भी बड़े थे।
At this time, let's just surrender to Him.
और ऐसे समय में अपने आप को हम उसे समर्पित कर दें,
Surrender the plan of our life to Him.
हमारे जीवन की जो योजना है वो उसे समर्पित कर दें
Let us stand upon the promises that He has given us.
और परमेश्वर ने हमसे जो प्रतिज्ञाएं की है उस पर हम खड़े रहें कि जैसे हम उसकी आज्ञा मानते हैं
That as we obey Him, He will begin to fulfill great things in our lives.
वो हमारे जीवन में महान बातों को परिपूर्ण करते चले जाएगा।
Shall we pray?
आइए हम प्रार्थना करते हैं।
Father God, we just want to thank you so much for teaching us from your word today.
पिता परमेश्वर, हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। आज हमें अपने वचनों में से सिखाया।
Teach us, Father, to obey you,
पिता, हमें सिखा कि हम तेरी आज्ञा माने,
even when things don't look good, that they don't go right.
कि जब सब कुछ सही नहीं दिखाई देता, सब कुछ सही तरीके से नहीं चलता है, फिर भी तेरी आज्ञा मानने के लिए हमें सिखा
Teach us to obey you and to do the thing that you want us to do,
और हम वही करें जो तू चाहता है, कि तुझ पर भरोसा करें,
to trust that as we keep walking in your steps,
कि जैसे हम तेरे कदमों पर, तेरे पदचिन्हों पर चलते हैं, तू हमें नहीं छोड़ेगा, तू हमें नीचे गिरने नहीं देगा, तू हमें डूबने नहीं देगा, लेकिन उठाएगा
that you will not leave us. You will not let us drown, but you will lift us up and you will provide for us in a beautiful way.
और तू हमारे लिए प्रयोजन करेगा बहुत ही सुंदर तरीके से।
We thank you that you are our Lord and our God.
हम तेरा धन्यवाद करते हैं कि तू हमारा परमेश्वर है, हमारा प्रभु है।
In Jesus' name, amen.
यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन।